हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं न्यूजीलैंड और श्रीलंका के बीच में जो वर्ल्ड कप का इकतालीसवां मैच खेला जाएगा उसके बारे में। और ये वाला मैच एम चिन्नास्वामी स्टेडियम बेंगलुरु में 9 नवंबर को दोपहर 2 बजे खेला जाएगा। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि दोनों टीम से कौन-कौन ऐसा प्लेयर है जिसको स्मॉल लीग में लेना है, कौन ऐसा प्लेयर है जिसको ग्रैंड लीग में लेना है और कौन ऐसा प्लेयर है जो इस मैच में मेगा लीग में ट्रंप कार्ड बनेगा और किसको फिक्स लेकर के चलना है, किसको कैप्टन बनाना है, किसको वाइस कैप्टन बनाना है, सब कुछ मैं आपको डिटेल में समझाने वाला हूं। और अगर आप लोगों ने इस वीडियो को कंप्लीट देख लिया ना तो मैं आपको गारंटी देता हूं इस मैच में आपको अल्ट्रा विनिंग करने से कोई नहीं रोक सकता है, चाहे वो स्मॉल लीग हो या ग्रैंड लीग हो। तो चलिए एक एक करके मैं आपको डिटेल में समझाता हूं। उससे पहले सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बात, ये हमारा Telegram चैनल है। अगर आप लोगों ने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है ना तो आप सबसे बड़ा गलती कर रहे हो, क्योंकि इसी Telegram चैनल में मैं खुद अपना टीम हर एक मैच के बाद टॉस के बाद यहीं पर देता हूं और इस मैच का भी फाइनल टीम टॉस के बाद इसी Telegram चैनल में मिलेगा और ये 100% एकदम फ्री है। अब Telegram में सर्च करके ज्वाइन करने का प्रयास मत करना, क्योंकि हमारे नाम से बहुत सारे फेक Telegram चैनल बने हैं जो आपसे पैसा लेकर आपके साथ फ्रॉड करेगा। इसीलिए ओरिजिनल और ऑफिशियल Telegram चैनल में ज्वाइन होने का मात्र एक ही रास्ता है, जो मैंने कमेंट बॉक्स और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, उसी लिंक पर क्लिक करके आपको ज्वाइन होना पड़ेगा। तो जल्दी से जल्दी ज्वाइन हो जाना। यहीं पर मैं खुद अपना टीम, जिस टीम के साथ मैं खेलता हूं और रोजाना अच्छा खासा विनिंग करता हूं, सेम टू सेम वही टीम मैं आपको यहां पर देता हूं। तो चलिए अब हम बात करते हैं पिच रिपोर्ट के बारे में, यानी जिस पिच पर ये वाला मैच खेला जाएगा वो पिच कैसा है, बैट्समैन को ज्यादा सपोर्ट मिलता है या बॉलर्स को ज्यादा सपोर्ट मिलता है, सब कुछ आपको पता चलेगा। तो अभी तक इस पिच पर टोटल 41 ओडीआई मैच खेला गया है, जिसमें से फर्स्ट बैटिंग करने वाली टीम ने 15 मैच को विनिंग किया है और सेकेंड बैटिंग करने वाली टीम ने 22 मैच को विनिंग किया है।
समझ में आ चुका है। अगर विकेट का बात करें तो टोटल लास्ट पांच ओडीआई मैच में फास्टर बॉलर को 40 विकेट मिला है और स्पिनर बॉलर को मात्र 20 विकेट। यानी पांच ओडीआई मैच का अगर डेटा देखोगे ना तो फास्टर बॉलर को टोटल 40 विकेट मिला है और स्पिनर बॉलर को मात्र 20 विकेट। यानी स्पिनर को उतना ज्यादा सपोर्ट नहीं करता है ये वाला पिच, लेकिन फास्टर बॉलर को बहुत ज्यादा सपोर्ट करता है। तो इसी चीज को देख करके आपको टीम बनाना है। अब ऐसा नहीं है कि स्पिनर बॉलर आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा, ऐसा कोई बात नहीं है। इस मैच में फास्टर और स्पिनर दोनों को ले करके चलना है अपने टीम में, लेकिन ज्यादा फोकस करना फास्टर बॉलर पर। स्पिनर थोड़ा कम भी लोगे ना फिर भी चलेगा, लेकिन जो क्वालिटी स्पिनर बॉलर होता है उसी को लेना। एवरेज स्कोर इस पिच का दो सौ उनचालीस रहता है, जो काफी सही है। ढाई सौ के करीबन अच्छा खासा बैटिंग विकेट यहां पर देखने को मिलेगा। यहां पर आपको बैटिंग पिच आसानी से देखने को मिलेगा, लेकिन साथ ही साथ फास्टर बॉलर को सपोर्ट मिलता है, तो इस बात को नोट करके चलना। अब यहाँ पर दोनों टीम का प्लेइंग 11 देख लेते हैं जो इस मैच में रहेगा। तो सबसे पहले बात करते हैं न्यूजीलैंड का प्लेइंग 11 जो इस मैच में रहेगा। तो डिवॉन कॉनवे और रचिन रविंद्रा ओपनिंग करता हुआ दिखेगा। नंबर तीन पर केन विलियमसन और रचिन रविंद्रा और केन विलियमसन ने पिछले मैच में क्या तगड़ा परफॉर्मेंस किया था, और हम लोगों का कैप्टन कौन था, रचिन रविंद्रा, और वीसी था हम लोगों का केन विलियमसन, जिसके कारण हम लोगों ने उस मैच में स्मॉल लीग के साथ साथ ग्रैंड लीग में भी अल्ट्रा विनिंग किया था। तो ये होता है असली प्रिडिक्शन। उसके बाद नंबर फोर पर Daryl Mitchell, Tom Latham, Glenn Phillips, Mark Chapman, Mitchell Santner, Ish Sodhi, उसके बाद आपका टीम साउदी और ट्रेंट बोल्ट। अब आपके मन में एक सवाल चलता होगा कि क्या इस मैच में भी रचिन रविंद्रा पिछले मैच के जैसा शतक मारेगा, या फिर क्या केन विलियमसन इस मैच में भी पिछले मैच के जैसा अच्छा खासा पारी खेलेगा। तो सभी का आंसर आपको मिलेगा, वीडियो को कंप्लीट देखो, सब कुछ मैं आपको डिटेल में बताऊंगा, उसके बाद आपको कोई नहीं हरा पाएगा। अगर बात करें श्रीलंका का प्लेइंग 11 जो इस मैच में रहेगा, तो पथुम निशानका कुशाल परेरा ओपनिंग करता हुआ दिखेगा, और पिछले मैच में कुशाल परेरा आया था, समझ में आ चुका है, दिमुथ करुणारत्ने के जगह पर। कुशाल मेंडिस नंबर तीन पर, सधीरा समाविक्रमा, चरिथ असलंका, एंजिलो मैथ्यूज, धनंजय डी सिल्वा, महीश तीक्षणा, उसके बाद आपका दुष्मंता चमीरा, कसुन राजिथा और डिल्सन मधुशंका। तो ये श्रीलंका का प्लेइंग 11 है। आसानी से देख लो कौन कहां पर बैटिंग करता है, कौन कहां पर बॉलिंग करता है। अब यहां पर मैं आपको हर एक सेक्शन को डिटेल में एनालिसिस करके बताता हूं कि कब किसको लेना है, किसको ड्रॉप करना है, किसको ले करके चलना है। सबसे पहले बात करते हैं विकेट कीपर वाले सेक्शन में। अब विकेट कीपर वाले सेक्शन में न्यूजीलैंड के तरफ से डिवॉन कॉनवे और टॉम लेथम दिखेगा और श्रीलंका के तरफ से कुशाल मेंडिस और सधीरा समाविक्रमा दिखेगा।
अगर डिवॉन कॉनवे का बात करें तो अभी तक इस वर्ल्ड कप में इसका बल्ला नहीं चला है। आसानी से देख लो, पैंतीस दो अट्ठाईस जीरो बीस, और श्रीलंका के अगेंस्ट एक भी ओडीआई मैच नहीं खेला है रिसेंट में। और वेन्यू पर एक मैच में मात्र पैंतीस रन है जो पिछले मैच में ही बनाया था, समझ में आ चुका है। लेकिन इस मैच में डिवॉन कॉनवे का बल्ला चल सकता है। अभी तक इस वर्ल्ड कप में इसका फॉर्म नहीं आया है, लेकिन इसी में आ सकता है, चूंकि ये वाला मैच ना टक्कर का मुकाबला होगा। अगर न्यूजीलैंड ये मैच जीत जाता है तो टॉप फोर में जाने का चांस बढ़ जाएगा, तो ये मैच जीतना चाहेगा, इसीलिए डिवॉन कॉनवे का बल्ला इस मैच में चल सकता है। तो मेगा लीग में भी लेना, स्मॉल लीग में भी लेना, और मेगा लीग में कैप्टन और वाइस कैप्टन भी बना करके चलना। अगर बात करें टॉम लेथम का, तो इसका रिसेंट फॉर्म कोई खास आपको दिखेगा नहीं, दो चार इक्कीस पाँच अड़सठ, यानी एक मैच में शुरुआती मैच में अड़सठ रन का पारी खेला था, उसके बाद लगातार फ्लॉप है। और हेड टू हेड में छह मैच में मात्र नब्बे रन है और मात्र अट्ठारह का एवरेज है। और इस ग्राउंड पर एक मैच में दो रन बनाया है पिछले मैच में। तो टॉम लेथम उतना कोई खास प्लेयर नहीं है, इसको मैं बोलूंगा ड्रॉप करके चलना। कुशाल मेंडिस का बात करें, इसका भी रिसेंट फॉर्म कोई खास आपको दिखेगा नहीं लास्ट पांच मैच में, और एक मैच में शतक मारा था, उसके बाद इसका फॉर्म तो चला ही गया है। कोई भी ऐसा मैच नहीं है जिसमें अच्छा खासा परफॉर्मेंस किया है सिवाय एक मैच का। और न्यूजीलैंड के अगेंस्ट पांच मैच खेला है, मात्र अड़तीस रन बनाया है और मात्र आठ का एवरेज है। और वेन्यू पर एक मैच में मात्र ग्यारह रन है, तो कोई खास प्लेयर नहीं है। मैं इसको सिंपली ड्रॉप करके चलूंगा और आपको भी सजेशन दूंगा कि इसको ड्रॉप करके चलना अगर मेगा लीग का टीम बनाते हो तो। लेकिन स्मॉल लीग में ले करके चलना एक बेस्ट प्लेयर रहेगा, चूंकि आपके हर एक ओपोनेंट के टीम में रहेगा तो आपके टीम में भी होना चाहिए, लेकिन मेगा लीग में ड्रॉप करके चलना कोई खास परफॉर्मेंस नहीं है। अगर बात करें सधीरा समरा विक्रमा का, तो इसका रिसेंट फॉर्म आपको काफी सही दिखेगा, इकतालीस जीरो छत्तीस तिरसठ इक्यानवे, एक तरह से काफी सही है। और न्यूजीलैंड के अगेंस्ट खेला नहीं है, और ये जो तिरसठ रन का पारी खेला था ना, वो इसी ग्राउंड पर खेला था, तो इस बात को नोट करना, एक बेस्ट प्लेयर आपके लिए बन जाएगा। अब विकेट कीपर वाले सेक्शन में मेरे टीम में कौन कौन सा प्लेयर रहेगा, एक मेरा डिवॉन कॉनवे और यहाँ से सधीरा समरा विक्रमा, ये दो प्लेयर मैं विकेट कीपर वाले सेक्शन में ले करके चलूंगा स्मॉल लीग में। कुशाल मेंडिस को अभी मैं इग्नोर कर रहा हूं, कब लेना है, किसके जगह पर लेना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। अब यहाँ पर मैं आपको सिंपली बताने वाला हूँ स्पोर्ट्स बाजी के बारे में। अगर आप न्यू यूजर हो ना तो मैं आपको बता देता हूं, स्पोर्ट्स बाजी एक ऐसा फैंटेसी एप्लीकेशन है जो आपका पूरा जीएसटी खुद पे करेगा। और इसमें ना जितना आप फैंटेसी इस वर्ल्ड कप में खेलोगे ना, तो फैंटेसी खेलने का भी पैसा आपको खुद स्पोर्ट्स बाजी ही देगा। यानी इस वर्ल्ड कप में सिर्फ आप लोगों के लिए टोटल 30 लाख का गारंटेड इन्वेस्टमेंट लीडर बोर्ड लाया है स्पोर्ट्स बाजी। और अगर आप रैंक वन में आओगे ना तो आपको 5 लाख का कैश प्राइज मिलेगा। और इस मैच में आपको अलग से 3 लाख का मेगा लीग मिलेगा मात्र उनचालीस रुपये में। और कंपटीशन देखो मात्र ग्यारह हजार का। तो सोच लो आपका जीतने का चांस कितना ज़्यादा रहेगा। और अगर आप स्पोर्ट्स बाजी में फर्स्ट टाइम मिनिमम से मिनिमम 500 डिपॉजिट करोगे ना, और डिपॉजिट करते समय एसबी मेगा कोड को यूज करोगे तो मेगा लीग का टिकट एकदम फ्री मिलेगा। यानी जो ये वाला उनचालीस रुपया वाला एंट्री है ना, एकदम आपको फ्री में खेलने का मौका मिलेगा और आप 3 लाख फ्री में विनिंग कर सकते हो। तो जल्दी से जल्दी स्पोर्ट्स बाजी को डाउनलोड कर लेना। अगर अभी डाउनलोड नहीं करोगे ना तो बाद में बहुत ज़्यादा पछताओगे। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि लॉगिन करते समय मेरा जो रेफर कोड है AKJON, जो आप स्क्रीन पर देख रहे हो, इसको यूज करना, तभी आपको बेहतरीन से बेहतरीन ऑफर मिलेगा और आप हमारा फैमिली मेंबर बन जाओगे। और अगर आप लोगों ने स्पोर्ट्स बाजी को पहले ही डाउनलोड कर लिया है और लॉगिन कर लिया है, और अगर आप स्पोर्ट्स बाजी से डेली प्रॉफिट में रहना चाहते हो ना, तो सिंपली करना क्या है, ये मेरा फेवरेट कॉन्टेस्ट है, आसानी से देख लो, 3 मेंबर और 2 मेंबर वाला। तो आप अपने बजट के अकॉर्डिंग यही सब कॉन्टेस्ट खेल सकते हो। और मैं खुद हर एक मैच में रेगुलर यही सब कॉन्टेस्ट खेलता हूं, जिसके कारण मैं हमेशा प्रॉफिट में रहता हूं। एक दो दिन खेलने से नहीं होगा, आपको रेगुलर खेलना पड़ेगा अपने बजट के अकॉर्डिंग। आपके पास जितना भी बजट है उसी के अकॉर्डिंग आपको रेगुलर खेलना है, तभी आप प्रॉफिट में रहोगे। तो जल्दी से जल्दी डाउनलोड कर लेना, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पर सिंपली बात करते हैं बैट्समैन वाले सेक्शन में, तो न्यूजीलैंड की तरफ से Kane Williamson, Daryl Mitchell, Mark Chapman दिखेगा। और श्रीलंका की तरफ से पथुम निशानका, कुशाल परेरा और चरिथ असलंका दिखेगा। अगर बात करें केन विलियमसन का, तो रिसेंट फॉर्म इसका मत बोलो, क्या तगड़ा परफॉर्मेंस है, पंचानवे, अठहत्तर, सैंतीस, चौवन, तैतालीस, एकदम तगड़ा परफॉर्मेंस दिखेगा। और श्रीलंका के अगेंस्ट 5 मैच में दो सौ बावन रन और 50 का एवरेज है, इस बात को नोट करना। और वेन्यू पर एक मैच में पंचानवे रन, जो पिछले मैच में ही बनाया था, उसी वेन्यू पर जिस मैच में जिस वेन्यू पर ये वाला मैच खेला जाएगा, तो इसको तो लेना पड़ेगा, एक मस्ट पिक है। ड्रेल मिचेल का बात करें, रिसेंट फॉर्म आपको काफी सही दिखेगा, उनतीस, चौबीस, चौवन, एक सौ 30 और 1, लेकिन श्रीलंका के अगेंस्ट दो मैच खेला है, मात्र तिरपन रन बनाया है और मात्र साढ़े छब्बीस का एवरेज है। और इस ग्राउंड पर पिछले मैच में उनतीस रन का पारी खेला था, यानी श्रीलंका के अगेंस्ट उतना सही परफॉर्मेंस नहीं करता है, लेकिन उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, रिसेंट फॉर्म काफी सही है, तो मस्ट पिक बनेगा स्मॉल लीग में। अगर बात करें मार्क चैपमैन का, तो मैंने पिछले मैच में बोल दिया था मार्क चैपमैन एक बड़ा प्लेयर है, अभी तक इसका बल्ला नहीं चला है, लेकिन इस मैच में चल सकता है। आपको आसानी से 30 या 40 रन बनाता हुआ दिखेगा। और देख लो उनचालीस रन का पारी खेला था उस मैच में, इसीलिए हम लोगों ने उस मैच में स्मॉल लीग के साथ साथ ग्रैंड लीग में भी अल्ट्रा विनिंग किया था। तो ये होता है असली प्रिडिक्शन जो मैं हर एक वीडियो में आपको देता हूं, हर एक मैच में। और श्रीलंका के अगेंस्ट खेला नहीं है और इसी वेन्यू पर उनचालीस रन का पारी खेला था। अब देखो पथुम निशान का रिसेंट फॉर्म काफी सही दिखेगा, पिछले मैच में इकतालीस रन, उससे पहले जीरो, छियालीस, सतहत्तर और चौवन। और न्यूजीलैंड के अगेंस्ट दो मैच में मात्र छियासठ रन है और तैंतीस का एवरेज है, काफी सही है। और वेन्यू पर एक मैच में सतहत्तर रन, यानी इसी ग्राउंड पर बनाया था सतहत्तर रन, तो पथुम निशान का एक मस्ट पिक बनेगा, आसानी से तीस चालीस रन बनाता हुआ दिखेगा इस मैच में। कुशाल परेरा रिसेंट फॉर्म कोई खास आपको नहीं दिखेगा, मात्र एक मैच में अठहत्तर रन का पारी खेला था और पिछले मैच में मात्र चार रन का पारी खेला था, तो कोई फॉर्म में भी नजर नहीं आ रहा है। और न्यूजीलैंड के अगेंस्ट देखो चार मैच में एक सौ अठहत्तर रन और साढ़े चौवालीस का एवरेज है, यानी न्यूजीलैंड के अगेंस्ट खेलना पसंद करता है, तो मेगा लीग में ट्रंप कार्ड बनेगा, इस बात को नोट करना। चरित असलंका का बात करें तो पिछले मैच में मैंने बोला था ट्रंप कार्ड बनेगा और मैंने Telegram में भी आपको बताया था कि आज मेगा लीग में चरित असलंका को ट्राई करना, इसके बल्ले से बड़ा परफॉर्मेंस आने वाला है। और ट्रंप प्लेयर के तौर पर मैंने आपको दिया था मेगा लीग के बारे में, और पिछले मैच में ही एक सौ आठ रन का पारी खेला था, आसानी से देख लो। और हेड टू हेड में ना न्यूजीलैंड के अगेंस्ट दो मैच में मात्र अट्ठारह रन है और मात्र नौ का एवरेज है, यानी न्यूजीलैंड के अगेंस्ट खेलना पसंद नहीं करता है, तो मैं इसको लेने के लिए नहीं बोलूंगा, भले ही पिछले मैच में एक सौ आठ रन का पारी क्यों ही बना बनाया हो, ओके ना। अगर बात करें ऑलराउंडर वाले सेक्शन में, तो ऑलराउंडर वाले सेक्शन में न्यूजीलैंड के तरफ से रचिन रविंद्र और ग्लेन फिलिप्स, मिचेल सेंटनर और श्रीलंका की तरफ से एंजेलो मैथ्यूज और धनंजय डी सिल्वा दिखेगा। अगर बात करें रचिन रविंद्र का, तो पिछले मैच में ही एक सौ आठ रन और हमारा कैप्टन था, और नौ, एक सौ सोलह, पचहत्तर यानी फॉर्म में आ चुका है, तो इसको ड्रॉप करने का रिस्क मत लेना। और सबसे बड़ा खास बात क्या है जानते हो, जो एक सौ आठ रन का पारी खेला था ना, वो इसी ग्राउंड पर खेला था और श्रीलंका के अगेंस्ट एक मैच में ऑलरेडी उनचास रन बना चुका है, उनचास के एवरेज से, तो इसको लेकर के चलना एक मस्ट प्लेयर बनेगा। अगर बात करें ग्लेन फिलिप्स का, तो इसका भी रिसेंट फॉर्म अभी दो मैच से आपको काफी सही दिखेगा, इकतालीस रन साठ रन, उससे पहले बारह और तेईस, यानी दो मैच में लगातार सही परफॉर्मेंस कर रहा है। और हेड टू हेड में एक मैच में मात्र उनचालीस रन बनाया है और इसी ग्राउंड पर इकतालीस रन का पारी खेला था। तो मेगा लीग का एक बेस्ट ट्रंप कार्ड बनेगा, नोट करना। मिचेल सेंटनर फॉर्म में उतना नहीं है, 26 run zero wicket, सात run zero wicket, सत्रह रन दो विकेट, एक रन एक विकेट। और श्रीलंका के अगेंस्ट दो मैच खेला है, मात्र दो विकेट निकाला है और मात्र उनसठ रन बनाया है। और इसी ग्राउंड पर ये 26 रन का पारी खेला था। तो कोई खास परफॉर्मेंस नहीं है, स्मॉल लीग में ले सकते हो, लेकिन मेगा लीग में रिस्क लेने के लिए ड्रॉप कर दो, कोई दिक्कत नहीं रहेगा। एंजिलो मैथ्यूज का बात करें, रिसेंट फॉर्म एक तरह से काफी सही दिखेगा और पिछले मैच में टाइम आउट के वजह से ये बंदा आउट हो गया। सोच लो, पहली बार हुआ है इतिहास में, पहली बार कि कोई ऐसा प्लेयर है जो टाइम आउट के वजह से आउट हो चुका है, लेकिन एंजिलो मैथ्यूज हो गया। न्यूजीलैंड के अगेंस्ट छह मैच में 130 रन और मात्र 22 का एवरेज है। वेन्यू पर एक मैच में दो विकेट ऑलरेडी निकाल चुका है, तो ट्रंप कार्ड बन सकता है, इसको नोट करना। धनंजय डी सिल्वा का बात करें, मैच खेला था, पिछले मैच में आया था, कमबैक किया था और मात्र चौंतीस रन बना करके आउट हो गया। और न्यूजीलैंड के अगेंस्ट तीन मैच में मात्र तिरपन रन, मात्र अट्ठारह का एवरेज है, तो कोई खास परफॉर्मेंस नहीं है, मैं इसको लेने के लिए नहीं बोलूंगा और मैं खुद नहीं लूंगा। अब यहां पर मैं आपको बताने वाला हूं कि स्पोर्ट्स बाजी में, स्टेट्स प्रो फैंटेसी में किसको ट्रू करना है और किसको फॉल्स करना है। तो सबसे पहले देख लो, अगर आप नया यूजर हो ना तो मैं आपको बता देता हूं, स्पोर्ट्स बाजी में एक आपको बेहतरीन फीचर मिल जाता है स्टेट्स प्रो फैंटेसी का। इसमें आप मैच देखते देखते सिंपल सिंपल क्वेश्चंस का ट्रू और फॉल्स में आंसर करके अच्छा खासा पैसा कमा सकते हो। जैसे कि इसी मैच में एक क्वेश्चन पूछा गया है कि क्या न्यूजीलैंड इस मैच को श्रीलंका के अगेंस्ट जीतेगा। क्या लगता है आपको? अपना नॉलेज का यूज करो। अगर आपको लगता है कि न्यूजीलैंड जीतेगा तो प्ले नाउ पर क्लिक करके, ट्रू पर क्लिक करके अपना एंट्री लगा दो जितना लगाना चाहते हो। और अगर आपको लगता है श्रीलंका जीतेगा तो प्ले नाउ पर क्लिक करके फॉल्स पर क्लिक करके अपना एंट्री लगा दो। तो इसी प्रकार से आपको बहुत सारा सिंपल सिंपल क्वेश्चन पूछा जाता है जिसका आप ट्रू और फॉल्स में आंसर दे, दे सकते हो, वो भी मैच देखते देखते। तो जल्दी से जल्दी स्पोर्ट्स बाजी को डाउनलोड कर लो और स्टेट्स प्रो फैंटेसी खेलना शुरू कर दो और यकीन मानो फैंटेसी से दोगुना पैसा स्टेट्स प्रो फैंटेसी से कमा सकते हो। और लॉगिन करते समय मेरा जो रेफर कोड है AKJON, इसको यूज करना सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। अगर अभी डाउनलोड नहीं करोगे ना तो बाद में बहुत ज्यादा पछताओगे, इस बात को नोट कर लेना। अब यहाँ पर सिंपली हम बात करते हैं बॉलर वाले सेक्शन में। तो बॉलर वाले सेक्शन में आई सऊदी, टीम सऊदी टॉप ऑर्डर में दिखेगा। तो आई सऊदी का रिसेंट फॉर्म कोई खास आपको दिखेगा नहीं इस वर्ल्ड कप में। पिछले मैच में कमबैक किया लेकिन मात्र जीरो विकेट।
और श्रीलंका के अगेंस्ट सही परफॉर्मेंस करता है, सात मैच में बारह विकेट है, तो इस बात को नोट करना, श्रीलंका के अगेंस्ट सही परफॉर्मेंस करता है तो मस्ट पिक बनेगा। टीम साउदी का बात करें, इसका भी रिसेंट फॉर्म कोई खास आपको नहीं दिखेगा, एक wicket, दो wicket, zero wicket, zero wicket, दो विकेट और श्रीलंका के अगेंस्ट तीन मैच में मात्र दो विकेट है, तो कोई उतना खास परफॉर्मेंस नहीं है, तो ड्रॉप भी कर सकते हो। अगर बात करें महीश तीक्षणा का, तो पिछले मैच में दो wicket, zero wicket, zero wicket, एक विकेट, एक विकेट और न्यूजीलैंड के अगेंस्ट खेला नहीं है और ये पिच स्पिनर को उतना ज्यादा सपोर्ट नहीं करता है, करता है लेकिन उतना ज्यादा सपोर्ट नहीं करता है, तो मैं सिंपली इसको ड्रॉप करके चलूंगा। अगर चमीरा का बात करें तो इसका भी रिसेंट फॉर्म कोई खास आपको नहीं दिखेगा, जीरो विकेट, एक विकेट, जीरो विकेट, चार विकेट, दो विकेट और न्यूजीलैंड के अगेंस्ट पांच मैच ऑलरेडी खेल चुका है, लेकिन विकेट कितना लिया है, मात्र तीन विकेट, तो कोई खास परफॉर्मेंस नहीं है, मैं इसको नहीं लूंगा। अगर बात करें अगला प्लेयर जो आपका है ट्रेंट बोल्ट, तो इसका रिसेंट फॉर्म पिछले मैच में जीरो विकेट, एक विकेट, तीन विकेट, एक विकेट, दो विकेट, यानी लगातार आपको कंसिस्टेंट हर एक मैच में परफॉर्मेंस करके देगा। और खास बात क्या है जानते हो, श्रीलंका के अगेंस्ट चार मैच में सात विकेट ऑलरेडी निकाल चुका है, तो ट्रेंट बोल्ट को लेकर के चलना एक बेस्ट ऑप्शन रहेगा। अगर बात करें कसुन राजिथा का, तो पिछले मैच में जीरो विकेट, उससे पहले जीरो, एक, दो, चार, कोई खास परफॉर्मेंस नहीं है, लगातार दो या तीन मैच में फ्लॉप है। और सबसे बड़ा मेजर प्रॉब्लम क्या है कि न्यूजीलैंड के अगेंस्ट दो मैच में मात्र तीन ही विकेट है, तो मैं इसको लेकर के चलूंगा, कभी भी फॉर्म में आ सकता है, कमबैक कर सकता है और जिस दिन कमबैक करेगा ना, तीन या चार विकेट के बिना नहीं रहेगा, इस बात को याद रखना। तीन या चार विकेट लेगा और हो सकता है इसी मैच में ले ले। और अगर श्रीलंका फर्स्ट में बॉलिंग करेगा तो मैं इसको ले करके चलूंगा, अभी ही नोट कर लेना। अगर बात करें डिल्सन मधुशंका का, तो इसका तो अभी जलवा चल रहा है हर एक मैच में। पिछले मैच में तीन विकेट, उससे पहले पांच wicket, दो विकेट, जीरो विकेट, चार विकेट, क्या तगड़ा परफॉर्मेंस है। और न्यूजीलैंड के अगेंस्ट एक मैच खेला है लेकिन उसमें भी एक विकेट निकाल चुका है, तो समझ लो रिसेंट फॉर्म अलग ही परफॉर्मेंस कर रहा है, तगड़ा परफॉर्मेंस, तो इसको लेकर के चलना एक मस्ट प्लेयर रहेगा। तो इस प्रकार से मैंने आपको हर एक प्लेयर के बारे में डिटेल में एनालिसिस करके बता दिया है कि किस प्लेयर को कब लेना है, किसको स्मॉल लीग में लेना है, किसको ग्रैंड लीग में लेना है और किसको ड्रॉप करना है, जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है मेगा लीग में। ओके ना। अब यहाँ पर थोड़ा सा मेगा लीग का स्पेशल प्रिडिक्शन कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं फिक्स एंड की प्लेयर के बारे में। आपके टीम में, मेगा लीग के टीम में कौन ऐसा प्लेयर है जो फिक्स एंड की प्लेयर रहेगा? तो Kane Williamson, Pathum Nissanka, Rachin Ravindra, Dilshan Madushanka, Trent Boult, Daryl Mitchell और मिचेल सेंटनर। ये सात ऐसा खिलाड़ी है ना जिसको आप अपने मेगा लीग के टीम में एकदम फिक्स एंड की प्लेयर लेकर के चलना। और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है टॉप फाइव, ये वाला ऊपर वाला जो आपको दिख रहा है ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, इस पर ज्यादा फोकस करना। अगर बात करें ट्रंप प्लेयर के बारे में जो इस मैच में आपको रियली में सच में मेगा लीग विनिंग करवा सकता है, सिर्फ आपको अपना दिमाग का यूज करना पड़ेगा। तो कौन वो ट्रंप खिलाड़ी है? तो सबसे पहले Devon Conway, Sadeera Samarawickrama, Kusal Perera, Angelo Mathews, Glenn Phillips, Kasun Rajitha और आई सऊदी। ये सात ऐसा ट्रंप खिलाड़ी है ना जो इस मैच में आपको रियली में सच में मेगा लीग विनिंग करवा सकता है। वो आप पर डिपेंड है कि आप कॉम्बिनेशन किस प्रकार से करते हो। और पिछले मैच में हमारा ही एक भाई था जिन्होंने अच्छा खासा विनिंग किया था ग्रैंड लीग में, लगभग 50 लाख का विनिंग किया था, जिसका मैंने स्क्रीनशॉट आपको Telegram में सेंड करके बताया था। तो अपना नॉलेज यूज करके देखो, आसानी से विनिंग करोगे। अब बात करते हैं सबसे बेस्ट कैप्टन और वाइस कैप्टन स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग के बारे में, किसको आपको बनाना है। तो देखो केन विलियमसन और रचिन रविंद्र, ये दो सबसे बेस्ट ऑप्शन रहेगा स्मॉल लीग में कैप्टन और वाइस कैप्टन का। अगर आप कुछ अलग ट्राई करना चाहते हो, मेगा लीग का टीम बनाते हो, तो पथुम निशानका, डिल्सन मधुशंका और डिवॉन कॉनवे, इन तीन में फोकस करना एक बेस्ट ऑप्शन रहेगा। अब यहाँ पर जाते जाते मैं अपना फाइनल स्मॉल लीग का टीम दिखा देता हूं जो मैंने स्पोर्ट्स बाजी पर बनाया है। चूंकि मैं खुद स्पोर्ट्स बाजी पर खेलता हूं, इसका रीजन मैंने आपको क्लियर कट बता दिया है। विकेट कीपर वाले सेक्शन में सधीरा समराविक्रमा, डिवॉन कॉनवे दिखेगा। बैट्समैन वाले सेक्शन में Pathum Nissanka, Kane Williamson, Daryl Mitchell दिखेगा। ऑलराउंडर वाले सेक्शन में रचिन रविंद्र और मिचेल सेंटनर दिखेगा। बॉलर वाले सेक्शन में Dilshan Madushanka, Trent Boult, Ish Sodhi और कसुन राजिथा दिखेगा। तो इस प्रकार से मैंने टीम बनाया है। कैप्टन मैंने अभी किया है केन विलियमसन को, बीसी मैंने किया है रचिन रविंद्र को। तो ये मेरा टीम है, स्मॉल लीग का टीम है। ऐसा गलती मत करना कि इस टीम को ग्रैंड लीग में लगा दो, समझ में आ चुका है। अगर इस टीम में कोई भी चेंजिंग होता भी है ना टॉस के बाद, तो मैं आपको Telegram में अपडेट कर दूंगा। तो Telegram चैनल का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। जल्दी से जल्दी ज्वाइन कर लेना, जो हंड्रेड परसेंट फ्री है और सबसे ज़्यादा जरूरी भी है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो इस वीडियो को एक लाइक कर देना मुझे मोटिवेट करने के लिए। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल को दबा करके ऑल पर प्रेस कर लेना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।